शादी के बाद जब मैं इंग्लेंड आई तो कुछ अरसे बाद करेलू तशद्दुत का शिकार हो गए मेरा शोहर बहुत मार बीट करता था और सुस्राल वाले भी बुरी तरह पेश आते थे जब बहुत तंग होकर मैंने अपने शोहर को छोड़ा तो मेरे पास कोई टिकाना नहीं था मेरे पेपर्स भी तयार नहीं थे इसलिए मैं कोई बेनिफिट के लिए अपलाई नहीं कर सकती थी मुझे उस वाक्त बिन में से खाना निकाल कर खाना पड़ता था यह सिर्फ अमीरा फाउंडेशन की वज़ा से है कि आज मैं एक पाईजर जिंदगी गुजार रही हूँ आप प्राइम एरबानी उन भेनों की मदद करें जो मेरी तरह मुश्किलात का शिकार है और www.amirafoundation.op पर जाकर अदिया दें शुक्रिया